हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 8 Sep शुक्रवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन? मित्रों, आज के दिन कौन सी बड़ी खुशखबरी आपके जीवन में दस्तक देंगी? कौन से क्षेत्र में आपको लाभ की प्राप्ति होंगी? कौन से ऐसे कार्य हैं जिनको करने से आपके धन दौलत में बढ़ोतरी हो सकती है, मान सम्मान, इज्जत पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकेंगी और किस प्रकार से आज के दिन को बेहतर और बेहतरीन बना सकोगे? आज का दिन आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा? आपके कार्यक्षेत्र में आज कौन-कौन से बदलाव होने वाले हैं? आपके लिए कौन सी दिशा में यात्रा करना आपके लिए शुभ सिद्ध होगा और सुबह घर से निकलने से पहले आपको कौन से एक उपाय हैं जिनको करने से आपके सारे कार्य बनेंगे? मित्रों, बिजनेस, व्यापार, व्यवसाय कैसा रहेगा आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज का दिन शुक्रवार का है तो भगवान शुक्रवार के दिन भगवान माता लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है, भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना की जाती है। ऐसे में शुक्रवार का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है, आपके बिजनेस के क्षेत्र को लेकर और आपके व्यापार के क्षेत्र को लेकर। बिजनेस और व्यापार के क्षेत्र में यह दिन आपके लिए सबसे भाग्यशाली साबित होगा। आपके कार्यक्षेत्र में उन्नति होंगी, आपके बिजनेस व्यापार में और ज़्यादा इजाफा होने जा रहा है। इस समय आपकी आर्थिक स्थितियां पहले से सुधरेंगी। धन कमाने के नए अवसर भी अब आपको आज से मिलना प्रारंभ होगा, जिससे कि आपके धन के क्षेत्र में वृद्धि संभव है। धन में बढ़ोतरी देखी जा सकेगी। ध्यान देने की बात ये रहेगी कि इस समय या इस दौरान शेयर बाजार आदि में निवेश करते समय आप सतर्क रहें। आप शेयर बाजार में अगर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इस समय हानि हो सकता है, इसलिए आप शेयर बाजार में इन्वेस्ट करने से बचें। अगर आप इन्वेस्ट करने का मन बना चुके हैं तो आप किसी ऐसे जानकार इन्वेस्टर से ज़रूर मिले, जानकार व्यक्ति से ज़रूर मिले जो पहले से ही उस क्षेत्र में बहुत ही कुशल हो। उससे आप सहायता लेकर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आज के दिन आपके करियर को लेकर काफ़ी अच्छी स्थितियां बन रही हैं। विद्यार्थियों को पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में मन लगा रहेगा, परंतु आप किसी भी जाल में फंसने से बचने की अवश्य कोशिश करें। किसी दूसरे के जाल में बिल्कुल भी ना फंसें। आपको अपने ध्यान अपने कारोबार, अपने व्यापार और अपने पढ़ाई लिखाई पर देना होगा। आप किसी के चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आप अपने कार्य को बिगाड़ने की कोशिश ना करें, अर्थात आप अपने ही बात को ध्यान में रखकर कार्य करने की कोशिश करें। आपके जीवन में आज कहीं से बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। बिजनेस को लेकर भी आप नई उन्नति, नया आग्रह, नया कार्य कर सकते हैं।
आज के दिन भगवान विष्णु जी की कृपा बनी रहेंगी और धन की देवी माता लक्ष्मी जी भी आप लोगों पर काफ़ी खुश रहेंगे, जिसकी वजह से व्यापार, वाणिज्य और बिजनेस के क्षेत्र में, कारोबार के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में आपका समय अच्छा गुजरने वाला है। आपको बिजनेस बढ़ाने का मौका मिलेगा। आप अपने बिजनेस का विस्तार कर सकते हैं। अगर आप छोटे व्यापारी हैं तो आपके ग्राहकों की संख्या में बढ़ोतरी होंगी। अगर आप बड़े व्यापारी हैं तो आप अपने दुकान के और ज़्यादा विस्तार कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। आपको आज अनेकों लाभ देखने को मिलेगा। आपका प्यार और पारिवारिक रिश्ता, ये दोनों में सुधार होने वाला है। आपको आनंद देने वाला है। आप अपने जीवन साथी के साथ संबंधों को मधुर कर सकते हैं। संबंध आपके पहले से काफ़ी मधुर होंगे, काफ़ी सुंदर होंगे। रिश्ते में संयम बरतने की कोशिश करें। आप बेफजूल के झगड़ों में बिल्कुल ना फंसें। आपके अंदर जो भी कार्यकुशलता है उनको करने की अवश्य कोशिश करें। दूसरे के बातों में आकर आप अपना समय और अपना टाइम बिल्कुल भी ना गंवाएं। आपको अपने कार्य क्षेत्र पर ध्यान देने की जरूरत होगी। कार्य करें, व्यापार करें, बिजनेस करें, लाभ मिलेगा। मित्रों, आज के दिन आप अपने आर्थिक रूप से काफ़ी सुखद रहेगा और वित्तीय मामलों में भी काफ़ी सुधार होगा और वृद्धि की उम्मीद रहने वाली है। वहीं आज पैसे कमाने के, आय को बढ़ाने के, जीवन में तरक्की करने के नए स्रोत विकसित करने में आपका यह दिन आपके लिए सहयोगी रहेगा। मित्रों, अगर आप अकेले हैं और एकांत हैं तो आपको इस समय नई जीवन साथी की तलाश पूरी हो सकती है। आपको करियर को लेकर विशेष सतर्क रहने की जरूरत होगी। आप किसी भी स्त्री में आसक्त न हो या पुरुष में आसक्त ना हो, नहीं तो आपके जीवन में या आपके चरित्र पर लांछन लगने का इस समय योग दिख सकता है। इसलिए आप किसी से अगर प्रभावित हो रहे हैं तो आप सतर्क हो जाएं। आप कुछ ऐसा न कर दें जिससे आपको परेशानी हो जाए। इसलिए आप अपने रिश्तों को बनाए रखने के लिए रिश्तों में आपको सतर्क रखने की ज़रूरत रहेगी। व्यापार के लिए आपका समय सफलतापूर्वक, शुद्ध और काफ़ी अच्छा साबित होगा। आपके लिए नए व्यापार करने के मौके भी मिलेंगे। कारोबार को और गति प्रदान करने का मौका मिलेगा। अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस या व्यापार करते हैं तो पार्टनरशिप भी आपका काफ़ी अच्छा रहेगा और अपने पार्टनर के साथ आप अंधविश्वास बिल्कुल भी ना करें, अंधाविश्वास बिल्कुल भी ना करें। आप विश्वास तो करें, परंतु आप विशेष रूप से अपने बिजनेस व्यापार को बीच-बीच में ध्यान देते रहें।
मित्रों, आपको बता दें कि भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कार्यक्षेत्र में काफ़ी बड़ी प्रसन्नता आपके जीवन में आने वाली है। आपके लिए आज आत्मविश्वास से भरा दिन रहेगा। आपके कार्यक्षेत्र में उन्नति और सफलता की प्राप्ति होगी। आप अपने मधुर वाणी और अपने बोलचाल की भाषा को सुधार सकते हैं। नौकरी में परिवर्तन का योग दिख सकता है। अगर आप इस समय कम सैलरी वाली पोस्ट पर हैं तो आपकी सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है। आपके जीवन में इस समय काफ़ी तरक्की हो सकती है। आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर सतर्क रहने की जरूरत होगी। आपका स्वास्थ्य इस समय गड़बड़ हो सकता है या थोड़ा सा परेशानी कष्टदायक हो सकता है। नौकरी में परिवर्तन का योग है। आय में वृद्धि जरूर होगी। वाणी में कठोरता का प्रभाव हो सकता है, इसलिए मधुर वाणी बोलने की अवश्य कोशिश करें। किसी ऐसे व्यक्ति का दिल बिल्कुल भी ना दुखाएं जो आपके बिजनेस या व्यापार से जुड़ा हो। यात्रा पर जाना भी आपको पड़ सकता है। आप किसी अच्छी और शुभ यात्रा पर जा सकते हैं। मित्रों, आपको आज वस्त्र या उपहार भी मिल सकता है। मन में सकारात्मकता का प्रभाव बना रहेगा। आत्मविश्वास से आप परिपूर्ण होंगे और किसी मित्र के साथ आप शाम को कहीं घूमने जा सकते हैं। किसी चौराहे पर पुराने दोस्तों के साथ मुलाकात भी आपकी हो सकती है। आज जीवन की उन तमाम परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा जो आपके लिए परेशानी का मार्ग या आपके लिए जीवन में थोड़ा सा कष्टदायक रह सकता है। इसलिए आप अपने आप को विशेष प्रभावी समझने की अवश्य कोशिश करें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।